विवेचना में आज जेपी और इंदिरा गांधी के कड़ुए हुए संबंधों की कहानी। विवेचना में अभिवादन स्वीकार करिए रेहान फ़ज़ल का।
कदम ब कदम कदम ब कदम फाशिज्म की तरफ वो जा रही है। इसका जवाब क्या है? फाशिज्म का एक ही जवाब है, देश का जागृत जनमत।
ये आवाज है उस शख्स की जिसने संभवतः गांधी और नेहरू के बाद आधुनिक भारतीय राजनीतिक विचारधारा को सबसे अधिक प्रभावित किया है। 1974 आते आते पूरे भारत का माहौल इंदिरा गांधी के इतना खिलाफ और जेपी के पक्ष में हो चला था कि उन्हें देश के उद्धारक के रूप में देखा जाने लगा था। न सिर्फ उनका संपूर्ण क्रांति का नारा आम जनता को आकर्षित करने लगा था, बल्कि उनके दल विहीन प्रजातंत्र की अवधारणा को भी गंभीरता से लिया जाने लगा था। कांग्रेस के हलकों से भी ये मांग उठने लगी थी कि जेपी से टकराने के बजाय उनको साथ लेकर चलने की कोशिश होनी चाहिए। लोगों के दबाव के चलते इंदिरा गांधी अनिच्छापूर्वक जेपी से मिलने को तैयार हो गईं। जाने माने पत्रकार और जेपी आंदोलन में भाग लेने वाले राम बहादुर राय बताते हैं, जेपी का जोर था कि बिहार विधानसभा को भंग करने की मांग उचित है, उस पर आपको विचार करना चाहिए। अंत में जब बात करीब करीब खत्म हो गई थी तो इंदिरा ने सिर्फ एक वाक्य कहा, आप कुछ देश के बारे में भी सोचिए। ये बात जेपी के मर्म पर चोट करने वाली थी। जेपी ने कहा था, इंदु, मैंने देश के अलावा और सोचा ही क्या है। इसके बाद जेपी से जो भी मिला उससे उन्होंने बताया कि इंदिरा ने उनका अपमान किया है। इसके बाद जेपी ने यह भी कहना शुरू कर दिया कि इंदिरा से अब हमारा सामना चुनाव के मैदान में होगा। इस तीखी बहस के बाद जेपी ने इंदिरा गांधी से एक मिनट अकेले में बात करने की इच्छा प्रकट की। इंदर मल्होत्रा इंदिरा गांधी की जीवनी Indira Gandhi a personal and political biography में लिखते हैं, जब जगजीवन राम दूसरे कमरे में चले गए तो जेपी ने इंदिरा को पीले पड़ चुके कागजों का एक पुलिंदा पकड़ाया। ये इंदिरा की माता कमला नेहरू द्वारा 20 और 30 के दशक में जेपी की पत्नी प्रभावती को लिखे गए पत्र थे, जिन्हें प्रभावती ने बहुत सहेज कर रखा था।
इन पत्रों में कमला ने नेहरू खानदान की महिलाओं द्वारा उनके साथ बुरा सलूक किए जाने का खुलकर जिक्र किया था। जेपी ने बताया कि पिछले वर्ष उनकी पत्नी के देहांत के बाद उन्हें ये पत्र उनके कागजों में मिले थे। जेपी के इस जेस्चर से इंदिरा गांधी थोड़ी देर के लिए भावुक जरूर हुई, लेकिन तब तक उन दोनों के बीच इतनी खाई बढ़ चुकी थी कि वो पट नहीं सकी। इंदिरा गांधी के सचिव रहे पीएन धर अपनी किताब Indira Gandhi the emergency and Indian democracy में लिखते हैं, हमारे और जेपी के बीच मध्यस्थता कर रहे गांधी पीस फाउंडेशन के सुगत दास गुप्ता ने मुझसे कहा था, नीतिगत मामलों का इतना महत्व नहीं है, मेरी सलाह यह है कि आप जेपी को कुछ मान दीजिए। बकौल राधा कृष्ण और दास गुप्ता, जेपी उम्मीद कर रहे थे कि प्रधानमंत्री बनने के बाद इंदिरा गांधी उनसे उसी तरह के संबंध स्थापित करेंगी जैसे नेहरू और गांधी के बीच हुआ करते थे। इंदिरा गांधी जेपी की एक इंसान के तौर पर कदर जरूर करती थीं, लेकिन उनके विचारों से वो शुरू से ही सहमत नहीं थी। उनकी नजर में वो एक ऐसे सिद्धांतवादी थे जो अव्यवहारिक चीजों को अधिक महत्व देते थे। एक दूसरे के बारे में ऐसे विचार रखने के बाद दोनों के बीच समान राजनीतिक समझ पैदा होना लगभग असंभव था। सच्चाई ये थी कि दोनों का अहम बहुत बड़ा था और नियति के पास उन दोनों के बीच टकराव होने देने के अलावा कोई विकल्प नहीं था। इंदिरा और जेपी के बीच कटुता इतनी बढ़ी कि इंदिरा गांधी ने देश में आपातकाल लगाने की घोषणा कर दी।
भाइयों और बहनों, राष्ट्रपति जी ने आपातकाल की घोषणा की है। इससे आतंकित होने का कोई कारण नहीं है। आप सभी गहरे और व्यापक षड्यंत्र से अवगत होंगे जो उस समय से रचा जा रहा है जब से मैंने भारत के जनसाधारण के लाभ के लिए कुछ प्रगतिशील उपाय करने शुरू किए। प्रजातंत्र के नाम पर प्रजातंत्र के काम को ही नकारने की कोशिश की जा रही है।
इससे पहले जेपी ने दिल्ली के रामलीला मैदान में एक बड़ी रैली को संबोधित किया। मशहूर पत्रकार कुमी कपूर अपनी किताब the emergency a personal history में लिखती हैं, भीड़ को दूर रखने के लिए तत्कालीन सूचना और प्रसारण मंत्री विद्याचरण शुक्ल ने दूरदर्शन से कहकर रविवार की फीचर फिल्म का समय चार बजे से बदलवाकर पांच बजे करवा दिया था। पूर्व निर्धारित फिल्म वक्त के स्थान पर उन्होंने 1973 की सबसे बड़ी फिल्म ब्लॉकबस्टर बॉबी दिखाने का फैसला किया था। एक बार फिर रामलीला मैदान के आसपास किसी बस को आने नहीं दिया गया था और लोगों को सभा स्थल तक पहुंचने के लिए एक किलोमीटर तक चलना पड़ा था।
अटल बिहारी वाजपेयी की दत्तक पुत्री नमिता भट्टाचार्य ने मुझे बताया था कि जब वो सभा स्थल की तरफ जा रही थीं तो उन्हें कुछ दबी सी आवाज सुनाई दी। हमने टैक्सी ड्राइवर से पूछा, ये किसकी आवाज है? उसने जवाब दिया था, ये लोगों के कदमों की आवाज है। जब हम तिलक मार्ग पहुंचे तो वो लोगों से खचाखच भरा हुआ था। हमें वहां अपनी टैक्सी छोड़नी पड़ी और वहां से रामलीला मैदान हम पैदल गए। 25 जून 1975 की रात डेढ़ बजे के समय गांधी पीस फाउंडेशन के सचिव राधा कृष्ण के बेटे चंद्रहर खुले में आसमान के नीचे सो रहे थे। अचानक वो अंदर आए और अपने पिता को जगाकर फुसफुसाते हुए बोले, पुलिस यहां गिरफ्तारी का वारंट लेकर आई है। राधा कृष्ण बाहर आए। पुलिस ने उन्हें जेपी के खिलाफ गिरफ्तारी का वारंट दिखाया। राधा कृष्ण ने पुलिस वालों से कहा कि क्या आप कुछ समय इंतजार कर सकते हैं? जेपी बहुत देर से सोए हैं, वैसे भी उन्हें तीन चार बजे तो उठ ही जाना है क्योंकि उन्हें सुबह तड़के ही पटना की फ्लाइट पकड़नी है। पुलिस वाले इंतजार करने के लिए मान गए। राधा कृष्ण इस बीच चुपचाप नहीं बैठे। उन्होंने अपनी टेलीफोन ऑपरेटर को निर्देश दिया कि वो जिस जिस को फोन लगा सकती हैं फोन कर जेपी की गिरफ्तारी की सूचना दें। चलते समय राधा कृष्ण ने जेपी से कहा, क्या आप लोगों के लिए कोई संदेश देना चाहेंगे? जेपी ने आधे सेकंड के लिए सोचा और राधा कृष्ण की आंखों में सीधे देखते हुए कहा, विनाश काले विपरीत बुद्धि। जनवरी 1977 में इंदिरा गांधी ने चुनाव करवाने का फैसला किया। इस चुनाव में जनता पार्टी की जीत हुई और इंदिरा गांधी खुद अपनी सीट हार गई। मार्च 1977 में जनता पार्टी की जीत के बाद सरकार बनने की कवायद चल ही रही थी कि इंदिरा को इस बात की आशंका हो गई कि संजय गांधी के जबरन नसबंदी कार्यक्रम से प्रभावित लोग संजय गांधी को जबरदस्ती पकड़कर तुर्कमान गेट ले जाएंगे और उनकी सार्वजनिक रूप से नसबंदी करेंगे। जाने माने स्वतंत्रता सेनानी और बाद में योजना आयोग और दक्षिण अफ्रीका में भारत के उच्चायुक्त बने लक्ष्मीचंद जैन अपनी आत्मकथा civil disobedience two freedom struggles one life में लिखते हैं। ये बात सुनकर जेपी बहुत परेशान हो गए। उन्होंने तय किया कि वो इंदिरा गांधी से मिलने उनके निवास स्थान पर जाएंगे और उन्हें ढाढ़स बंधाएंगे। जेपी इंदिरा के पास गए और उन्होंने उनके साथ चाय पी।
राम बहादुर राय बताते हैं कि इस बैठक के बाद जेपी ने एक वक्तव्य जारी कर कहा कि इंदिरा गांधी का राजनीतिक जीवन अभी समाप्त नहीं हुआ है।
जेपी गए हैं, इंदिरा गांधी से भेंट की है, इंदिरा गांधी से ये पूछा है कि प्रधानमंत्री न रहने पर तुम्हारा खर्च वगैरह कैसे चलेगा। तो इंदिरा गांधी ने उनको ये बताया कि हमको जो जवाहरलाल नेहरू की पुस्तकों से जो रॉयल्टी आती है, यानी जो आमदनी के जरिए थे उसके बारे में बताया। और जेपी ने इंदिरा गांधी को आश्वस्त किया कि किसी तरह की जाति, किसी तरह का भेदभाव नहीं होगा। और उन्होंने चौधरी चरण सिंह से, मोरारजी देसाई से व्यक्तिगत तौर पर अपील की। यही नहीं, उन्होंने एक बयान भी दिया।
कुछ ही दिनों में जेपी का जनता पार्टी से भी मोह भंग हो गया। वो पटना में बीमार पड़े थे और जनता पार्टी के नेताओं ने उनकी कोई सुध नहीं ली। कुलदीप नैयर बताते हैं।
मैंने बल्कि कहा एक दफ़ा कि मैं अभी पटना में था तो जेपी बहुत नाराज़ थे, तो मैंने कहा मोरारजी भाई आपको जाना चाहिए पटना। मैं तो कभी गांधी को मिलने नहीं गया था, तो ये क्या है? तो ये वो उनके दिमाग में था। मैंने कहा नहीं जेपी की मूवमेंट तो क्या ठीक है जेपी मूवमेंट वगैरह, ये तो हम सब लोगों ने भी तो कुछ किया वगैरह।
इंदिरा गांधी ने इसके ठीक उल्टा किया। बेलची से लौटते समय वो पटना में रुकी और जेपी से मिलने गईं। इस मुलाकात के बाद जेपी ने इंदिरा को आशीर्वाद देते हुए कहा था, तुम्हारा भविष्य तुम्हारे भूत से ज्यादा चमकदार होगा। जेपी को नजदीक से जानने वाले रजी अहमद का कहना है कि जेपी की आखिरी दिनों में दोनों के रिश्ते फिर ठीक हो गए। हालाँकि राजनीतिक टीकाकारों का मानना है कि इंदिरा गांधी की जेपी से मुलाकात उनकी राजनीति का हिस्सा थी और वो उसमें पूरी तरह से सफल भी हुई। रेहान फ़ज़ल, बीबीसी, दिल्ली।